मंत्रालय महिला एवं बाल विकास विभाग, भारत सरकार एवं चाइल्डलाइन इंडिया फाउंडेशन मुंबई के सहयोग से आस्था समिति के द्वारा क्रियान्वित चाइल्ड लाइन परियोजना 1098 मुंगेली छत्तीसगढ़ में विभिन्न पदों पर अस्थायी भर्ती के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इस रिक्रूटमेंट की सारी डिटेल्स के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। Job Ping पर ना सिर्फ आपको लेटेस्ट जॉब इन्फॉर्मेशन मिलती है, इनफैक्ट इन रिक्रूटमेंट एग्जाम्स को क्लियर करने के लिए आपको जिन भी रिसोर्सेज की रिक्वायरमेंट है वो सब कुछ आपको यहीं इस चैनल पे मिलता है। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ कंसिडर सब्सक्राइबिंग। आस्था समिति और चाइल्ड लाइन परियोजना क्या है, अगर इसके बारे में अगर थोड़े बहुत आप क्यूरियस हैं तो हमने इसके पिछले रिक्रूटमेंट को भी अपने चैनल पे पब्लिश किया था। मैं उस रिक्रूटमेंट वाले वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप वहां पर जा करके चाइल्ड लाइन परियोजना, भारत सरकार से इसका संबंध और ये क्या करती है और आस्था संचालन, आस्था समिति मुंगेली में किस तरीके से रिलेटेड है, इन सब के बारे में हमने उस वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है। आप वहां पर जा करके समझ सकते हैं कि ये आखिर क्या है और क्या काम करती है। तो अभी हम इसके रिक्रूटमेंट के बारे में बात करेंगे। इस संस्था के बारे में डिटेल आपको हमारे पिछले वीडियो में मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए देखते हैं हम आस्था समिति के द्वारा जारी किया गया ये रिक्रूटमेंट नोटिस। जैसा कि आप देख रहे हैं, यह है आस्था संविदा भर्ती विज्ञापन। यहाँ पर इन्होंने बताया है कि इनकी संस्था महिला बाल विकास विभाग भारत सरकार एवं चाइल्ड लाइन परियोजना इंडिया फाउंडेशन की तरफ से सहयोग से आस्था समिति के द्वारा चलाया जाता है। जो चाइल्ड लाइन परियोजना नंबर है 1098, एक हेल्पलाइन नंबर है ये। यहाँ पर आपकी विभिन्न पदों पर अस्थायी संविदा भर्ती के लिए आवेदन दिए गए हैं। इसका सबसे पहला इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है कि इसकी ला, लास्ट डेट है 29 मार्च 2021 तक। इस पे कौन कौन से पदों में भर्ती होने वाली है, तो यहाँ पे सिर्फ एक ही पद है, जैसा कि आप देख सकते हैं। पद नाम है टीम मेंबर, संख्या भी तीन ही है पोस्ट। यहाँ पर एक मुश्त वेतन जो है वो एट थाउजेंड रुपीज़ का रहेगा और ये अस्थायी संविदा भर्ती होगी। अब इस पद के लिए शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए, तो पद का नाम टीम मेंबर, जैसा कि आप जान रहे हैं, और इसके लिए शैक्षणिक योग्यता क्या है, तो किसी भी विषय में आपका स्नातक होना चाहिए, मतलब ग्रेजुएशन होना चाहिए। यहाँ पर समाजशास्त्र, मनोविज्ञान में स्नातक को प्राथमिकता दी जाएगी। वैसे तो किसी भी सब्जेक्ट में अगर आपका ग्रेजुएशन है तो चलेगा, बट अगर आपने समाजशास्त्र या मनोविज्ञान से ग्रेजुएशन किया है तो आपको प्रायोरिटी मिलेगी। रिक्वायर्ड स्किल जो है वो चाहिए आपका कंप्यूटर पर कंप्यूटर पर एमएस ऑफिस और अन्य सॉफ्टवेयर के कार्य करने में सक्षम होना चाहिए, मतलब आपको बेसिक कंप्यूटिंग आना चाहिए।
उसके बाद ये एक्सपीरियंस की बात कर रहा है तो एक्सपीरियंस में ये भी कंपलसरी है। यहाँ पर एक्सपीरियंस की बात में ये बोल रहा है कि शासकीय, अर्धशासकीय, अशासकीय या फिर इंटरनेशनल एजेंसियों में शासन के अनुदान प्राप्त बाल देखरेख मतलब चाइल्ड वेलफेयर के लिए, उनकी देखभाल करने के लिए संरक्षण संस्थाओं एवं childline में बच्चों की देखरेख, संरक्षण पुनर्वास विषय पर कार्य अनुभव मतलब सेम कैटेगरी से, सेम फ़ील्ड से आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए। वांछनीय योग्यताएँ वो ये है कि हिंदी एवं अंग्रेज़ी भाषा का ज्ञान और कार्य करने में दक्ष हो मतलब हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज का नॉलेज अगर आपके पास है तो ये आपको एडवांटेज देगा। अब यहाँ पर बोला जा रहा है कि निर्धारित प्रारूप में भरे हुए आवेदन को आपको इस एड्रेस पे भेजना है। ये एड्रेस पे आपको बाई पोस्ट इस एप्लीकेशन फॉर्म को भर के भेजना है। एप्लीकेशन फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा अभी हम बताएँगे आपको। तो ये आपको इस एड्रेस पे भेजना है और चाहें तो इसका जो ईमेल आईडी के थ्रू भी आप इसको भेज सकते हैं। ये आपके सामने ईमेल आईडी है, इस पर भी भेजा जा सकता है। और इसकी लास्ट डेट जैसा कि हमने आपको बताया वो 29 मार्च 2021 को है। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए, काम करने के लिए कुछ शर्तें भी हैं। तो क्योंकि ये हेल्पलाइन नंबर है तो यहाँ पे आपको 24 घंटे सातों दिन सेवा देने के लिए सक्षम होना चाहिए और आपकी सहमति भी होनी चाहिए। इसके लिए आपको एक शपथ पत्र भी स्वप्रमाणित करके देना होगा। ये रिक्रूटमेंट जो रहेगी वो एक साल के लिए की जाएगी, उसके पश्चात आपका काम देख करके उसको कंटिन्यू किया जा सकता है या फिर आपको डिसकंटिन्यू भी कर सकते हैं। ये निर्णय जो है वो संस्था के द्वारा ही लिया जाए। यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो आवेदक की आयु 1 मार्च 2001, ये इस डेट पे कैलकुलेशन किया जाएगा। इसकी स्थिति में आपका मिनिमम 21 ईयर्स होना चाहिए और मैक्सिमम 45 इयर्स होना चाहिए। यहाँ पर जो कैंडिडेट है उनको छत्तीसगढ़ का मूल निवासी होना भी अनिवार्य है। बाहर स्टेट के लोग यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाएँगे और आपको इसके लिए आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी फोटोकॉपी जो है प्रमाणित करके, स्वप्रमाणित करके दिखाना होगा। एक ज़रूरी चीज़ ये है कि ये फील्ड जॉब है, आपको 100% काम फील्ड में ही करना है, ऑफिस वर्क नहीं है, इसलिए आपको फील्ड काम करने में आप कंफर्टेबल रहें और आपकी सहमति पत्र का आपको यहाँ पर स्वप्रमाणित करके फोटोकॉपी सबमिट करना होगा। अपने एक्सपीरियंस का भी आपको सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना होगा, वैलिड सर्टिफिकेट प्रोड्यूस करना होगा, तभी उसको ये कंसीडर करेंगे, अदरवाइज आपका एक्सपीरियंस ये कंसीडर नहीं किया जाएगा। और अगर आपने अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट रिलेवेंट फील्ड में प्रोड्यूस किया तो उसके मिनिमम टू इयर्स के एक्सपीरियंस को वन मार्क का वेटेज दे करके आपके मार्क्स का कैलकुलेशन किया जाएगा। इसके अलावा आपका रोजगार कार्यालय में पंजीयन जीवित होना भी अनिवार्य है इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए। जैसा कि हमने आपको ऊपर ही बताया था कि इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप registered post, speed post, courier या फिर डायरेक्टली ऑफिस में जाके या फिर ईमेल के माध्यम से दे सकते हैं जा करके। इस रिक्रूटमेंट का ये ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक इसका मिल जाएगा, आप वहां से इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं। और ये लिंक हम इसलिए भी दे रहे हैं क्योंकि यहीं पर ही आपको इसका आवेदन का पत्र, आवेदन पत्र का प्रारूप भी मिलेगा। ये देखिए, ये आवेदन पत्र का प्रारूप है, इसी को आपको भर करके दिए हुए पते पर भेजना होगा। इस इस एप्लीकेशन, सिंपल सा एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको आपको भरना है और भर करके इसको आपको भेजना होगा दिए हुए पते पर दिए हुए समय के अंदर में। इस रिक्रूटमेंट से जुड़ी हुई किसी तरीके की जानकारी अगर आपको चाहिए तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब हमारा एक एंड्रॉयड ऐप भी है, आप उसको गूगल प्ले स्टोर में हमारे ऐप को आरोहण एकेडमी लिख करके सर्च कर सकते हैं। तो आप हमारा एंड्रॉयड ऐप भी डाउनलोड ज़रूर कर लीजिएगा। अलग अलग टाइप के जॉब रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन और साथ में उन रिक्रूटमेंट को पास करने के लिए जिस तरीके की भी डॉक्यूमेंट्स की, आपको स्टडी मटेरियल की या जैसे भी सपोर्ट की रिक्वायरमेंट होती है, हम अपने ऐप पे आपको पूरी तरीके से प्रोवाइड करते हैं। तो आपको फ्यूचर अपडेट्स के लिए और रिक्रूटमेंट एग्ज़ाम्स में एजुकेशनल हेल्प चाहिए अगर, तो उसके लिए आप हमारे ऐप को भी ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching, hope to see in next video. Till then take care guys.